हेलो फ्रेंड्स, SONI BOUTIQUE में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम छः कली पेटीकोट की कटिंग और सिलाई सीखेंगे। यहाँ पे देखिए, पेटीकोट की जब हम सिलाई लगाते हैं तो बेल्ट हमें किस तरीके से अटैच करना चाहिए, नीचे की साइड फोल्ड किस तरीके से करना चाहिए और जो हमारा साइड में ओपन होता है उसे हमें किस तरीके से रखना चाहिए। आज इस वीडियो में पूरा सीखेंगे, तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। यहाँ पे जो हमने फैब्रिक लिया है वो दो मीटर है। सबसे पहले हम कपड़े को डबल फोल्ड कर लेंगे बीच सेंटर से। इस तरीके से सेट करना है। किनारी वाली साइड हमारी आगे की साइड रहेगा और इस तरीके से अच्छे से सेट करना है। सबसे पहले हम यहाँ से अपना बेल्ट कट करेंगे। तो यहाँ से हम अपने बेल्ट की चौड़ाई लेंगे। तो बेल्ट की यहाँ से देखिए, बेल्ट की जो चौड़ाई है वो चार इंच रखना है, तो पाँच इंच पे निशान लगाएंगे, एक इंच बढ़ा के लेंगे। जो भी आपका साइज़ है पेटीकोट का और कमर का, आपको बेल्ट का जो साइज़ है वो पाँच इंच पे ही लेना है। तो पाँच पाँच इंच पे इस तरीके से निशान लगा देंगे और इन सभी निशानों को मिलाते हुए सीधा कर लेंगे। तो ये हमारा निशान सीधा हो गया है। अब हम अपने कमर की चौड़ाई देखेंगे। तो फ्रेंड, यहाँ पे देखिए, हमें कमर की चौड़ाई तैयार करनी है, वो अट्ठाईस अड़तीस इंच है। तो यहाँ से हमें अड़तीस इंच इस तरीके से डबल फोल्ड करना है और जो भी हमारा बीच सेंटर आएगा यानी उन्नीस इंच आ रहा है, तो उन्नीस इंच को आगे की साइड से फोल्ड वाली साइड से इस तरीके से रखेंगे और इसे आगे लेके जाएंगे। तो यहाँ से देखिए, ये हमारा लगभग डेढ़ इंच के बराबर यहाँ पे कम पड़ रहा है, तो हम दो इंच चौड़ी हम यहाँ पे पट्टी अटैच करेंगे। तो यहाँ से हमें दो इंच का कपड़ा यहाँ पे आगे की साइड ज्वाइंट कर लेना है दोनों साइड में। तो ये हमारे कमर का साइज़ आ जाएगा। तो यहाँ से पहले हम इसको कट करके अलग कर लेंगे। तो ये हमने बेल्ट को कट कर लिया है। अब यहाँ पे देखिए, कपड़ा ज्वाइंट करने के लिए कभी भी आपको यहाँ से कपड़ा नहीं निकालना है। इस तरीके से अगर आप कपड़ा निकालेंगे ज्वाइंट के लिए तो आपका पेटीकोट का जो साइज़ है वो छोटा हो जाएगा। यहाँ पे हमें पेटीकोट की लंबाई फुल रखनी है, तो यहाँ पे देखिए, यहाँ से हम कपड़ा नहीं निकालेंगे। अब हम कपड़ा निकालेंगे लंबाई की साइड से। अभी हमने चौड़ाई की साइड से निकाला है, अब हम निकालेंगे लंबाई की साइड से। तो दो इंच चौड़ा हम यहाँ पे कपड़े पे इस तरीके से निशान लगा देंगे। दो दो इंच पे निशान लगा लेना है। आप यहाँ पे साइड से चार इंच तक कपड़ा निकाल सकती हैं। जो किनारी होती है उसी साइड से हमें निकालना है और यहाँ से कट करेंगे और इस तरीके से इसको ओपन कर लेंगे। यह कपड़ा सीधा एकदम निकल के आता है क्योंकि कपड़ा जो है वो लंबाई की साइड से निकाल रहे हैं। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हम दो पट्टी कट कर लेंगे। तो यहाँ से इसको इस तरीके से नाप लेंगे और यहाँ पे एक निशान लगा देना है। यहीं से कपड़े को डबल फोल्ड कर लेना है, यानी हमें दोनों साइड में दो दो इंच का यहाँ पे पट्टी कट करना है।
ये पट्टी हम आगे की साइड अटैच कर लेंगे तो ये हमारा इस तरीके से ये हमारे बेल्ट की चौड़ाई हो जाएगी। अगर आपको बेल्ट की चौड़ाई और लेना है तो आप एक पट्टी और भी अटैच कर सकती हैं। अभी बचे हुए फैब्रिक से हम अपनी यहाँ से डोरी तैयार कर लेंगे। अब यहाँ से देखिए कपड़े को हमें ओपन करना है और लंबाई की साइड से इसे डबल फोल्ड करना है। इसे हमें इस तरीके से लंबाई की साइड से लेना है और इस तरीके से अच्छी तरह से सेट कर लेना है। तो ये हमने कपड़े को सेट कर लिया है। अब इसको बीच सेंटर से इस तरीके से फोल्ड करना है, यानी कपड़े को हमें फोर राउंड में फोल्ड करना है। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से पहले हमने लंबाई की साइड से लिया है, फिर हमने चौड़ाई की साइड से इसको बीच सेंटर से फोल्ड किया है। अब यहाँ पे देखिए अब हम अपने कमर का आठवां भाग लेंगे। जो भी आपके कमर का साइज़ है उसका आपको आठवां भाग लेना है। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए अड़तीस इंच है, अड़तीस को इस तरीके से डबल फोल्ड करेंगे तो ये हमारा इसका हाफ निकल के आ गया। अब यहीं इसी निशान से हम इसको फिर से यहाँ से डबल फोल्ड करेंगे, ये हमारा चौथा भाग निकल के आ गया। तो ये हमारा चौथा भाग है। अब यहाँ से पकड़ेंगे और यहाँ से फिर से हम इंची टेप को फोल्ड करेंगे तो ये हमारा आ गया आठवां भाग। तो जो भी आपका साइज़ है इस तरीके से आप अपने कमर का आठवां भाग निकाल लेंगे। तो ये हमारा लगभग आ रहा है पौने पाँच इंच। तो यहाँ से हम इसमें सिलाई मार्जिन ऐड करेंगे तो होगा सवा पाँच, सवा पाँच इंच, पौना इंच और हम बढ़ा के लेंगे क्योंकि हमें यहाँ पे दो प्लेट्स लगाने हैं। तो साढ़े पाँच इंच पे हम अपना कमर रखेंगे। जो भी आपका आठवां भाग आएगा उसमें आपको आधा इंच सिलाई मार्जिन लेना है और फिर आपको निशान लगाना है। अगर आप प्लेट्स लगाना चाहती हैं तो पौना इंच बढ़ा सकती हैं। तो यहाँ से हम साढ़े पाँच इंच लेंगे और इस साइड से भी देखिए साढ़े पाँच इंच लेंगे। तो दोनों साइड से हमने साढ़े पाँच पाँच इंच पे यहाँ से निशान लगा दिया है। अब यहाँ पे इस तरीके से पकड़ेंगे और इसको यहाँ से पकड़ेंगे और इसे इस तरीके से फोल्ड कर देंगे। ये हमारा तिरछा फोल्ड होगा। अब कपड़े को अच्छी तरह से सेट कर लेंगे निशान से और हाथों से इसको अच्छी तरह से दबाते हुए यहाँ पे प्रेस कर लेंगे ताकि यहाँ पे एक हमारा निशान बन जाए। तो ये हमारा निशान यहाँ पे देखिए बन गया है। इसी निशान से हमारी कटिंग होगी। तो पहले हम फिर से इसको कपड़े को अच्छी तरह से सेट करेंगे। कपड़ा हमारा थोड़ा भी आगे पीछे ना रहे। तो ये हमारा जो निशान है इसी निशान से हमें कटिंग करना है। तो पहले हम यहाँ पे देखिए इस तरीके से आप चाहें तो चौक से निशान भी लगा सकती हैं। अगर आप बिगनर्स हैं, आपको सीधी कटिंग नहीं हो पाती है तो आप निशान लगा के भी इस तरीके से कटिंग कर सकती हैं। तो ये हमने कटिंग कर लिया है। साइड से जो हमारा बंद है उसको हम ओपन कर लेंगे, इस तरीके से कट कर देंगे।
तो ये हमारी छः कली की पेटिकोट कटिंग हो चुकी है। अब हमें सिलाई किस तरीके से करना है वो हम देखेंगे। तो इस देखिए, इस वाले पार्ट को इस तरीके से घुमा देना है। जो हमारी कमर की साइज़ है इस तरीके से घुमा देंगे। एक पट्टी हमारी तिरछी आएगी और एक पट्टी हमारी सीधी आएगी। इस तरीके से हमें ज्वाइंट करना है। तो आप यहाँ पे देख सकती हैं ज्वाइंट किस तरीके से करना है, चलिए वो देख लेते हैं। तो हमेशा ही ध्यान रखिए, बीच वाला जो हमारी चौड़ी वाली पट्टी है, ये बीच वाला सेंटर है, इसको हमें इस तरीके से सेट करना है। अब यहाँ पे देखिए, इस वाले पार्ट में जो हमारी किनारी वाली पार्ट है, यानी सीधा वाला जो साइड है, सीधा वाला, वो हमारा इस साइड में अटैच होगा। इस तरीके से अटैच करेंगे, इसके ऊपर इस तरीके से सेट करेंगे और यहाँ पे सिलाई लगा लेंगे। तो हमेशा ध्यान रखिएगा, एक हमारी पट्टी तिरछी आएगी और एक पट्टी हमारी सीधी आएगी। इस तरीके से हमें अटैच करना है दोनों साइड में। तो यहाँ पे हमने सिलाई लगा लिया है, आप यहाँ पे दोनों साइड में देख सकती हैं। सेम इसी तरीके से दूसरे पार्ट को भी हमें तैयार करना है, तो हमने दूसरे पार्ट को भी यहाँ पे तैयार कर लिया है। तो इस तरीके से देखिए, अब हम क्या करेंगे, इसको सीधा रखेंगे और इस वाले पार्ट को भी सीधा रखेंगे। दोनों सीधी साइड हमें आमने सामने रखना है और इस तरीके से एक के ऊपर एक यहाँ पे सेट कर लेंगे। अब इस साइड में हम अपनी सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पे हमने इस साइड में सिलाई लगा लिया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब हमें इस वाले साइड में निशान सिलाई लगाना है। तो यहाँ पे हमें ओपन भी करना है ऊपर की साइड, तो यहाँ पे हम निशान लगाएंगे। तो यहाँ पे देखिए चार इंच ऊपर हमारा बेल्ट अटैच होगा, यानी दो इंच का बेल्ट अटैच होगा। तो यहाँ से हम यहाँ पे साढ़े तीन इंच ओपन करेंगे। साढ़े तीन इंच आप अपने हिसाब से जितना आपको ओपन करना है वो आप कर सकती हैं। तो हम ऊपर की साइड से यहाँ से साढ़े तीन इंच नीचे लेंगे और यहाँ से सिलाई पक्का करते हुए सिलाई लगाएंगे। ये हमने पक्का करते हुए सिलाई को यहाँ से लगा लिया है, पूरे फैब्रिक में सिलाई लगा लिया है। अब हम अपना बेल्ट अटैच करेंगे और नीचे की साइड कटिंग करेंगे। तो अब हमें सबसे पहले देखिए, जब हम सिलाई पूरा कर लेंगे तभी हमें नीचे की साइड से इसको कट करना है। पहले हमें गोल शेप में कटिंग नहीं करना है। इस तरीके से अगर आप कटिंग करेंगे तो आपके पेटीकोट का जो लंबाई है वो परफेक्ट आएगा, पूरी लंबाई निकल के आएगी। अब हम यहाँ पे देखिए अच्छे से सेट कर लेंगे। अब यहाँ पे बीच सेंटर में यहाँ से देख लेंगे, एक इंच है तो यहाँ पे भी एक इंच पे निशान लगा देंगे। इसको गोल शेप में ले लेंगे, इस तरीके से हल्का सा गोल शेप देना है और यहाँ से भी इसको गोल शेप में लेना है। इस तरीके से जब आप कटिंग करेंगी तो आपका पेटीकोट का जो साइज़ है वो पूरी फुल लंबाई के साथ तैयार होगा। तो ये हमने इसको कट कर लिया है, यहाँ पे आप देख सकती हैं। अब हमें बेल्ट किस तरीके से लगाना है और नीचे की साइड फोल्ड किस तरीके से करना है। फ्रेंड, जब हम पेटीकोट में यहाँ पे सिलाई लगाते हैं तो अक्सर यहाँ पे सिलवटें आ जाती हैं। तो आज मैं आपको बहुत ही आसान तरीका बताऊंगी, अगर आप बिगनर्स हैं तो भी आप आसानी से इसे बना सकती हैं। तो यहाँ से देखिए, सबसे पहले हम बेल्ट में अपनी पट्टी अटैच कर लेंगे जो हमने बढ़ा के लिया है। दोनों साइड में हम पट्टी को अटैच करके तैयार कर लेंगे।
अब हमें सबसे पहले डोरी तैयार करना है। तो डोरी की चौड़ाई ज़्यादा है तो हम इसमें से और भी कट कर लेंगे, यानी एक इंच ही चौड़ा हम यहाँ पे रखेंगे और इस तरीके से फोल्ड करते हुए पूरी डोरी को तैयार कर लेंगे। तो ये हमने डोरी को तैयार कर लिया है। अब इसमें से एक छोटा सा हमें पीस कट कर लेना है। अब यहाँ पे हमने साइड ओपन करना है। तो यहाँ से देखिए इस तरीके से जो हमारा सिलाई वाला मार्जिन है उसको इस तरीके से नाखून से सेट कर लेंगे, अंदर की साइड फोल्ड करते हुए। इस तरीके से हमने सेट कर लिया है। अब इसको यहाँ पे डबल फोल्ड करेंगे और इस तरीके से सेट करेंगे और यहाँ पे सिलाई लगाएंगे। अब यहाँ पे हम सिलाई को रोकेंगे और यहाँ पे देखिए एकदम नीचे की साइड जहाँ पे हमारा सिलाई लगा है वहाँ से हम इस डोरी वाले में से जो हमने पीस कट किया है वो यहाँ पे अटैच कर देंगे। इसके ऊपर से सिलाई को घुमाएंगे और यहाँ से इसको फिर घुमाते हुए इस साइड में भी सिलाई को लगा लेंगे। अब यहाँ पे जो भी हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक होगा उसे हम छांट लेंगे। इस तरीके से देखिए जब आप डोरी से ये पीस अटैच करेंगी तो आपका यहाँ पे कभी भी जो सिलाई टूट जाता है बाद में चल के वो समस्या ख़त्म हो जाएगी और बहुत ही अच्छी इसकी फिनिशिंग आएगी। तो यहाँ से देखिए इस तरीके से जो भी यहाँ पे एक्स्ट्रा धागा और एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हम दोनों साइड से छांट देंगे। इस तरीके से देखिए ये हमारा अटैच हो गया है, आप यहाँ पे देख सकती हैं काफ़ी अच्छी तरह से साइड ओपन हमने कर लिया है। यहाँ पे कितना भी ये खिंचाव करेंगे आपका सिलाई नहीं टूटेगा। तो इस तरीके से आप पेटीकोट की सिलाई करिएगा। अब हमें बेल्ट किस तरीके से लगाना है तो पहले हम बेल्ट लगाने का तरीका देखेंगे। तो यहाँ से देखिए ये हमारा जो बेल्ट है यहाँ से हम इसको बराबर से सेट करेंगे। बेल्ट का जो साइज़ है ये जो किनारी है यहाँ पे हमने किनारी की साइड है तो यहाँ पे हमने फोल्ड नहीं किया है। पहले हम इस तरीके से पूरे बेल्ट को इस तरीके से नाप लेंगे। इतना हमारा जो भी एक्स्ट्रा आ रहा है उतना हम यहाँ पे प्लेट्स लगाएंगे। तो ये हमारा लगभग यहाँ पे दो इंच के बराबर ज़्यादा है तो दो इंच का हम यहाँ पे बेल्ट लगा लेंगे। तो बीच वाला जो हमारी चौड़ी वाली पट्टी है उसमें हम इसका बीच सेंटर निकाल लेंगे इस तरीके से डबल फोल्ड करते हुए और यहाँ पे एक प्लेट्स लगा देंगे। और इसको हल्का सा इस तरीके से तिरछा लेके आना है और सिलाई को उतार देना है। इस तरीके से यहाँ पे सिलाई लगा देंगे। इस वाले चौड़े वाले पट्टी में भी यहाँ पे भी एक हम प्लेट्स लगा लेंगे।
इस तरीके से ये हमने इसको तैयार कर लिया है। अब अपना हम बेल्ट अटैच करेंगे। तो यहाँ पे देखिए ये हमारी सीधी साइड है और ये हमारी उल्टी साइड है। उल्टी साइड से हम पहले अपने बेल्ट को अटैच करेंगे। तो यहाँ पे देखिए सीधी साइड और उल्टी साइड दोनों हमारा आमने सामने होना चाहिए, यानी बेल्ट जो है वो उल्टी साइड ऊपर की साइड होना चाहिए और जो हमारा पेटीकोट का साइज़ है वो भी उल्टी साइड ऊपर की साइड होना चाहिए। इस तरीके से सेट करेंगे और इस पर एक आधा इंच का सिलाई मार्जिन लेते हुए हम अपना अपना सिलाई लगा लेंगे। कपड़े को बिल्कुल भी खींचना नहीं है, बराबर से रखते जाएं और सिलाई लगाते जाएं। अब यहाँ पे देखिए इस तरीके से नाखून से इसको अच्छी तरह से सिलाई को सेट कर लेंगे। अब हम सीधी साइड से इसको पलटेंगे और आधा इंच का यहाँ पे मार्जिन लेते हुए अंदर की साइड फोल्ड करके ऊपर से इस पर सिलाई लगाएंगे। बेल्ट को बिल्कुल भी खींचना नहीं है, आराम से आप इस पर सेट करेंगे और यहाँ पे सिलाई लगाएंगे। कपड़े को किसी भी पार्ट को आपको खींचना नहीं है इस तरीके से। जब इस तरीके से आप सिलाई लगाएंगी आपका बेल्ट का पे जो सिलवटें आ जाती हैं यानी चुन्नटें आ जाती हैं वो समस्या नहीं आएगी। तो आप यहाँ पे देख सकती हैं बहुत ही आराम से ये हमारा बेल्ट अटैच हो गया है, एक बराबर से आ गया है, कहीं से भी इसमें प्लेट्स नहीं आई हैं। अब हम इस पर डबल सिलाई लगा देंगे एक पैर का गैप देते हुए। नीचे की साइड जब हम फोल्ड करते हैं तो अक्सर इस पर प्लेट्स आ जाती हैं। यहाँ पे गुलाई से फोल्ड करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है, तो आज मैं आपको बहुत ही आसान तरीका बताऊंगी। यहाँ पे देखिए आप अपनी लंबाई के हिसाब से आप कपड़े को फोल्ड करिएगा। यहाँ पे हमें लंबाई फुल रखनी है तो यहाँ पे हम आधा इंच के बराबर ही हम यहाँ पे चौड़ाई में फोल्ड करेंगे। इस तरीके से हमें फोल्ड करना है, सिलाई वाले निशान से ही हमें यहाँ पे फोल्ड करना है। अब हमें कपड़े को किस तरीके से लेना है, इस तरीके से पास पास से हमें फोल्ड नहीं करना है, बीच सेंटर लेना है। अगली वाली सिलाई पे हम इसको फोल्ड करेंगे। एक सिलाई पे हमने मशीन को सेट किया है और दूसरी सिलाई से हमने कपड़े को फोल्ड किया है और वहाँ पे पकड़ते हुए हम इसको यहाँ पे सिलाई लगाएंगे। यहाँ पे देखिए इस तरीके से। अब हम यहाँ पे हमने फोल्ड कर लिया है। अब हम दूसरा फोल्ड करेंगे अगली वाली सिलाई पे इस तरीके से। बीच सेंटर से हमें फोल्ड नहीं करना है। अब यहाँ पे अच्छी तरह से पकड़ते हुए थोड़ा सा कपड़े को खींचेंगे और इस तरीके से इसको सेट कर देंगे। आप यहाँ पे देख सकती हैं बहुत ही आसान तरीके से ये सेट हो जा रहा है और कहीं से भी थोड़ा भी इस पर प्लेट्स नहीं पड़ रहे हैं। अब हम यहाँ पे देखिए चौड़ी वाली पट्टी में क्या करेंगे, जो हमारा बी सेंटर है चौड़ी वाली पट्टी में वहाँ से इस तरीके से सेट करेंगे। कभी भी हमें पास से फोल्ड नहीं करना है, हल्का सा खींचेंगे और ये हमारा यहाँ पे सेट हो जाएगा।
यहाँ पे देखिए इस तरीके से सेट करके हाथों से दबा देंगे और यहाँ पे सिलाई लगाएंगे। इस तरीके से जब आप नीचे की साइड फोल्ड करेंगे आपके पेटीकोट में कहीं से भी सिलवटें नहीं आएंगी और बहुत ही फिनिशिंग के साथ ये तैयार हो जाएगा। तो पूरे पेटीकोट पे हम इसी तरीके से सिलाई लगा लेंगे। फ्रेंड, बनने के बाद हम आपको इसकी लंबाई भी दिखाएंगे कि दो मीटर फैब्रिक से ये कितना लंबा बनके तैयार हुआ है, इसका घेरा कितना बनके तैयार हुआ है, सब कुछ दिखाएंगे। तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आई हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिएगा ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए ये पेटीकोट हमारा तैयार हो गया है। अब हम आपको इसका घेरा दिखा देते हैं। पहले आप इसकी सिलाई देख लीजिए, कहीं से भी इस पर सिलवटें नहीं हैं, काफ़ी अच्छी तरीके से ये बनके तैयार हो गया है। अब हम इसकी लंबाई देखेंगे कि दो मीटर फैब्रिक से हमने कितना लंबा यहाँ पे पेटीकोट तैयार किया है। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले हम आपको लंबाई दिखाएंगे। यहाँ से इंची टेप को रखेंगे और यहाँ पे देखिए इस तरीके से लेके जाएंगे। तो ये हमारा लगभग यहाँ पे देखिए यहाँ पे छत्तीस साढ़े छत्तीस इंच लंबा ये पेटीकोट तैयार हो गया है। अब यहाँ पे हम इसका घेरा दिखा देते हैं। तो यहाँ से देखिए ये हमारा घेरा जो है साढ़े अड़तीस इंच का यहाँ पे घेरा तैयार हो गया है। तो ये चलने में बैठने में फुल कंफर्टेबल है। तो आप इसे एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा इस तरीके से। अगर आप बिगनर्स हैं तो भी आप इसे आसानी से बना सकती हैं। कमर का भी यहाँ पे देखिए साइज़ आ गया है, कमर का भी दिखा देते हैं। तो कमर देखिए ये हमारा साढ़े अट्ठारह इंच लगभग साढ़े उन्नीस इंच पे ये हमारा कमर भी तैयार हो गया है। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए। चैनल पे पहली बार आई हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। नमस्कार।